आप लोग देखते हैं कि हमारे देश में 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है और press यानी कि मीडिया को लोकचंद लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहते हैं। लेकिन आप सभी देख रहे हैं कि आजकल मीडिया का हाल क्या बन चुका है। और पहले के समय में आप देखिए मीडिया के जरिए ही जरिए ही सही जानकारी आम लोगों तक पहुँच पाती थी। हर आप देखिए कोई भी खबर होती थी तो उसके नेगेटिव पॉइंट यानी कि नकारात्मक पॉइंट जो होते थे उन्हें भी मीडिया सामने रखती थी, पॉजिटिव पॉइंट भी आप देखिए सामने रखती थी। लेकिन आज के समय में आप बदल चुकी है। कुछ मीडिया आप मीडिया आप लोगों को इस तरह की देखने को मिलेगी जो सरकार की हमेशा अच्छा ही अच्छा ही बताती रहती है, उनकी नज़रों में सरकार की कोई गलत कमियाँ या खामियाँ नहीं होती है। और कुछ मीडिया आप लोगों को देश में इस तरह की देखने को मिल जाती है जो आप देखते हैं कि सरकार की बुराइयाँ ही बुराइयाँ बताती रहती हैं, उन्हें सरकार में कुछ अच्छाइयाँ ही नहीं दिखाई देती हैं। तो जो आम लोग होते हैं, जो आम जनता होती है जिसे वोटर आप लोग कह देते हैं, उसको असल में कभी मालूम ही नहीं चल पाता है कि सही कौन है। और आप देखिए वो जिस टीवी चैनल्स को देखते हैं उसी की विचारधारा में या उन्हीं के दिमाग में वही फिट बैठ जाता है। और इस तरह के आम उदाहरण है आपके आम आसपास भी देखने को मिल जाते होंगे। और फिलहाल अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और खासकर आप लोग सिविल सर्विस और स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तब तो मुझे लगता है कि इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को परीक्षा में पूछ लेता है। मुख्य परीक्षा में हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस लिखने के लिए उसमें आप लोग कुछ फैक्ट अपनी तरफ से इस तरह के जोड़ सकते हैं, या निबंध लिखने के लिए पूछ सकता है, क्योंकि लोकतंत्र को जो हाल बना हुआ है वो आप सभी लोग देख रहे हैं। तो भारत की बात कर लेते हैं, एक बार भारत देख लीजिए। ये आप सभी जानते हैं कि नई दिल्ली हमारी राजधानी है और पाकिस्तान आज जो आप लोग देख रहे हैं ना उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये हमारा हिस्सा था। उन्नीस सौ सैंतालीस में हम लोगों से अलग हो गया था। पहले पाकिस्तान का आप देखिए बांग्लादेश भी हिस्सा हुआ करता थे, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में आप देखेंगे भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, बांग्लादेश आज़ाद हुआ था। ये बंगला पाकिस्तान है, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, इनसे स्थलीय सीमा लगती है। जलीय सीमा आप देखिए श्रीलंका से लगती है, पाक पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी आप लोगों को यही देखने को मिल जाएगी।
तो सबसे पहले तो यही याद रखिएगा कि 16 नवंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है और यह पहली बार 1966 में भारतीय press परिषद अधिनियम 1965 के तहत press पहले press आयोग की सिफारिशें सिफारिशों पर स्थापित किया गया था और जिसका दोहरा उद्देश्य भारत में समाचार पत्रों और समाचार एजेंसियों के मानकों को बनाए रखने और इसमें सुधार कर press की स्वतंत्रता को सुरक्षित करना था। अर्ध न्यायिक स्वायत्तता प्राधिकरण के रूप में उन्नीस सौ उन्यासी में संसद के एक अधिनियम के के द्वारा press परिषद अधिनियम 1978 के तहत फिर से स्थापित किया गया था। और ये आप देखेंगे कि 1966 से मनाया जा रहा है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारतीय press परिषद एकमात्र निकाय है जो press की स्वतंत्रता की रक्षा के अपने कर्तव्यों में राज्यों के, राज्य के उपकरणों पर भी अधिकार का प्रयोग करता है। इन संगठन की अगर हम लोग बात करें तो एक कॉरपोरेट निकाय है जिसमें एक अध्यक्ष और 28 सदस्य होते हैं। इसमें सभापति का चयन लोकसभा के अध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति और परिषद के 28 सदस्यों द्वारा आपस में चुने गए सदस्यों द्वारा स्थापित किया जाता है, यानी कि अध्यक्ष का चयन, सभापति अध्यक्ष वही होता है। अगर हम लोग इसके press के उद्देश्य की बात करें तो press की स्वतंत्र बनाए रखना और भारत में समाचार पत्रों और समाचार एजेंसियों के मानकों को बनाए रखना और सुधार करना इसका उद्देश्य है। और इसकी भूमिकाएँ अगर आप देखें, जिम्मेदारियाँ देखें, तो भूमिकाएँ देखें तो इस परिषद के पास अनुसंधान करने, किसी भी प्रस्तावित कानून, नियम या press से संबंधित अन्य मत पर अपनी राय देने और उस राय को उपयुक्त अधिकारियों को संप्रेषित करने का अधिकार है। और लोक महत्व के मामलों में परिषद संज्ञान ले सकती है और मौके पर जांच करने के लिए एक विशेष समिति का गठन कर सकती है। और जिम्मेदारियों की अगर हम लोग बात करें तो समाचार पत्रों और समाचार एजेंसियों को अपने स्वतंत्र बनाए रखने में मदद करना और उच्च पेशेवर मानकों के अनुसार समाचार पत्रों, समाचार एजेंसियों और पत्रकारों के लिए एक आचार संहिता का निर्माण करना है। समाचार पत्रों, समाचार एजेंसियों और पत्रकारों की ओर से सार्वजनिक महत्व के उच्च मानकों को बनाए रखना और यह सुनिश्चित करना कि अधिकारों और जिम्मेदारियों की भावनाओं को बढ़ावा दिया जाए। तो इस तरह का कोई डे मनाया जाता है तो वो पहली बार कब मनाया गया था, क्यों मनाया जाता है, उसका उद्देश्य क्या है, इस तरह के कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट होते हैं, उन्हें आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। अब देखिए मनाया जा रहा था को, तो कोई ना कोई महत्व तो होगा, कोई ना कोई उद्देश्य तो होगा उसका। और वनडे एग्जाम में तो आप देखते हैं कि डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है। क्या पूछ लेता है? डायरेक्ट ही आपका क्वेश्चंस ही पूछ लेता है। चलिए और किसी के बारे में बात करनी हो किसी और टॉपिक के तो आप लोग बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।